To my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम jac board class 12 के Economics के Model Question Paper के सेट वन को देखेंगे। तो इसमें आपका टोटल मार्क्स चालीस है और आपका जितना क्वेश्चन है सब एक मार्क्स का रहेगा, यानी आपको चालीस नंबर तक क्वेश्चन दिया जाएगा। चालीस क्वेश्चन का सब में एक एक मार्क्स करके डिवाइड किया गया है। टोटल मार्क्स चालीस, आपको एग्जाम में समय डेढ़ घंटा का दिया जाएगा, ठीक है। तो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, दो वस्तुओं एक्स तथा वाई के लिए उत्पादन संभावना किस प्रकार दी हुई है। ठीक है, यहाँ पे एक चार्ट दिया हुआ है, इसे देखकर आपको बताना है उत्पादन संभावना वक्र का आकार कैसा होगा। ठीक है, तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका सही आंसर हो जाएगा ऋणात्मक ढाल तथा एक सरल रेखा। सेकंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था की एक केंद्रीय समस्या है? ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा किसके लिए उत्पादन हो, ऑप्शन डी। तीसरा क्वेश्चन, अर्थशास्त्र में शब्द व्यष्टि और समष्टि का प्रयोग सर्वप्रथम किस अर्थशास्त्री ने किया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा रैगनर फ्रिश। ठीक है, रैगनर फ्रिश ने ही सर्वप्रथम व्यष्टि और समष्टि शब्द का प्रयोग किया था। चौथा क्वेश्चन, एक किसान खेतों की जुताई के लिए ट्रैक्टर और हल बैल दोनों के बीच किसी एक तकनीक का चयन करना चाहता है। ठीक है, हल बैल और ट्रैक्टर के बीच उसे किसी एक को चुनना है, तो ये उसका यह चयन अर्थव्यवस्था की किस केंद्रीय समस्या से मेल खाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कैसे उत्पादन करें। ठीक है, यानी वो उत्पादन करने के साधन में से चयन करना चाहता है, तो आ जाएगा कैसे उत्पादन करें। पांचवा क्वेश्चन, किस अर्थशास्त्री के अनुसार उपयोगिता को मुद्रा में मापा जा सकता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अल्फ्रेड मार्शल। छठा क्वेश्चन, एक व्यक्ति चार गोलगप्पे का उपभोग करता है, उसे प्रत्येक व्यक्तिगत इकाई से क्रमशः पंद्रह यूटिल्स, बारह यूटिल्स और दस यूटिल्स और आठ यूटिल्स उपयोगिता मिलती है, तो उसे चार गोलगप्पे के उपभोग से कुल कितनी उपयोगिता प्राप्त होगी? तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी पैंतालीस यूटिल्स। सातवां क्वेश्चन, दो वस्तुओं रसगुल्ला और गुलाब जामुन के लिए बजट रेखा ए बी को निम्न रेखा चित्र से दर्शाया गया है। देखिए यहाँ पे गुलाब जामुन और रसगुल्ला दो चीज़ों का रेखा चित्र बनाया गया है। इन दोनों वस्तुओं की कीमतें क्रमशः पी आर एवं पी जी है। बजट रेखा की ढाल क्या होगी? तो यहाँ पे इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए पी आर बटे पी जी। आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु की मांग को प्रभावित करने वाला एक कारक नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, साधनों की कीमतें। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर, यदि वस्तु एक्स की कीमत कम होने से वस्तु वाई की मांग कम हो जाती है तो इन दोनों वस्तुओं को क्या कहा जाएगा? तो आपको पता ही होगा, इसको प्रतियोगी वस्तु कहेंगे, ठीक है। दसवां नंबर क्वेश्चन, यदि किसी वस्तु की कीमत में पाँच प्रतिशत की कमी होने से उसकी मांग की मात्रा आठ प्रतिशत वृद्धि होगी तो मांग की कीमत लोच का मान क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर, निम्न में से किस वस्तु का मांग लोचदार होगा? तो लोचदार मांग हो जाएगा आपका रेफ्रिजरेटर का, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित मानचित्र में मांग रेखा ए बी के बिंदु जी पर मांग की लोच क्या होगी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक से अधिक। तेरह नंबर क्वेश्चन, किस प्रकार की वस्तु की कीमत बढ़ने पर उपभोक्ता उस वस्तु की अधिक मात्रा खरीदना चाहता है? तो गिफिन वस्तु जो होती है उसके साथ ये घटना होती है। चौदह नंबर क्वेश्चन, यदि एक उपभोक्ता एक वस्तु पर अपनी आय का एक बड़ा हिस्सा खर्च करता है तो उस वस्तु की मांग क्या होगी? इसका सही उत्तर हो जाएगा बेलोचदार। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, औसत स्थिर लागत वक्र का आकार होता है तो औसत लागत औसत लागत वक्र का आकार आपका आयताकार परवलयीय होता है, ठीक है। सोलह नंबर, परिवर्ती संसाधन का औसत उत्पादन बढ़ता है जब जब क्या होगा? सीमांत उत्पाद औसत उत्पाद से अधिक होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर, कुल उत्पादन अधिकतम होता है जब सीमांत उत्पादन का मान शून्य होगा, ठीक है। जब सीमांत उत्पादन का मान शून्य होगा तो कुल उत्पादन अधिकतम में रहेगा। अठारह नंबर क्वेश्चन, यदि कुल उत्पाद टीपी तथा परिवर्ती साधन की मात्रा क्यू है तो औसत उत्पाद का सूत्र क्या होगा? तो औसत उत्पाद का जो सूत्र होगा वो हो जाएगा डेल्टा टीपी बटे डेल्टा क्यू। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, यदि कुल उत्पाद टीपी तथा परिवर्ती साधन की मात्रा क्यू है तो सीमांत उत्पादन का सूत्र क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नहीं ऑप्शन बी, ठीक है, डेल्टा टी पी बटे डेल्टा क्यू। बीस नंबर का जो क्वेश्चन है वो हो जाएगा जब औसत लागत सीमांत लागत से कम होती है तब औसत लागत क्या होगी? औसत लागत स्थिर रहेगी, बढ़ती है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीसवां नंबर, परिवर्तनशील अनुपातों का नियम उत्पादन के कितने स्तर की व्याख्या करता है? तो परिवर्तनशील अनुपातों का नियम उत्पादन के तीसरे स्तर की व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर, अल्पकालीन औसत लागत वक्र का आकार होता है तो औसत लागत वक्र का आकार अल्पकाल में उल्टा यू के आकार का होता है। तेईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन स्थिर लागत का एक उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा स्तर स्थायी कर्मचारी का वेतन। ठीक है। चौबीसवां क्वेश्चन, औसत लागत और सीमांत लागत आपस में बराबर होती है जब औसत लागत क्या होगी? औसत लागत जब न्यूनतम होगी तब। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, किसी वस्तु की प्रति इकाई बिक्री से एक उत्पादक को प्राप्त राशि क्या कहलाती है? इसका सही उत्तर हो जाएगा कुल आगम। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, कुल लागत टीसी, कुल स्थिर लागत टीएफसी और कुल परिवर्तनशील लागत टीवीसी से संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, टीएफसी बराबर टीसी प्लस टीवीसी। सत्ताईस नंबर, जब किसी वस्तु की मांग में वृद्धि होती है लेकिन पूर्ति में कोई परिवर्तन नहीं होता तब संतुलन कीमत में क्या होगी? तो संतुलन कीमत में वृद्धि होगी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, यदि किसी वस्तु की मांग डी तथा पूर्ति एस हो तो बाजार संतुलन की शर्त होगी डी बराबर एस। नेक्स्ट क्वेश्चन उनतीस नंबर, किसी वस्तु का न्यूनतम समर्थन मूल्य बाजार मूल्य से क्या होगा? तो बाजार मूल्य से वो अधिक होगा। तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा फलन पूर्ति के नियम को प्रदर्शित करता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, एस बराबर एफ इन ब्रैकेट पी। इकतीस नंबर क्वेश्चन, मुक्त मुक्त प्रवेश और निकास की स्थिति में एक पूर्ण प्रतियोगी बाजार में संतुलित कीमत डैश के बराबर होती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा न्यूनतम औसत लागत के बराबर होती है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, एक उत्पादक का उद्देश्य होता है, एक उत्पादक का उद्देश्य होता है लाभ अधिकतम करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका तैंतीस नंबर, अल्पकाल में एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म हानि प्राप्त होने के बावजूद उत्पादन जारी रखती है जब वस्तु की कीमत क्या होगी? जब वस्तु की कीमत औसत परिवर्तनशील साधन लागत से अधिक या इसके बराबर होगी। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चौंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन पूर्ण प्रतियोगिता की एक विशेषता नहीं है? इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, वस्तु की मांग बेलोचदार।
पैंतीस नंबर क्वेश्चन, किस प्रकार की बाजार संरचना में किसी वस्तु का एक और केवल एक उत्पादक होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, एकाधिकार। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा कथन पूर्ण प्रतियोगिता और एकाधिकार में अंतर स्पष्ट को व्यक्त करता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, एकाधिकारी पूर्ण प्रतियोगी फर्म की तुलना में कीमत अधिक तय करता है और कम मात्रा की बिक्री करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतीस नंबर, एकाधिकार के अंतर्गत कीमत पी और सीमांत लागत एमसी के बीच क्या संबंध होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका option B, P greater than MC. अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से किस बाजार संरचना में कीमत और सीमांत लागत में समानता पाई जाती है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पूर्ण प्रतियोगिता। उनचालीस नंबर, एक विक्रेता को पाँच रुपये प्रति इकाई कीमत पर किसी वस्तु की साठ इकाई में बिक्री से प्राप्त कुल आगम की राशि क्या होगी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीन सौ। चालीस और नेक्स्ट को क्वेश्चन इस मॉडल पेपर का, उत्पादन कर में वृद्धि से किसी वस्तु की पूर्ति क्या होगी? में कमी होगी, ठीक है। उत्पादन कर में वृद्धि होने से वस्तु की पूर्ति में कमी होगी। ये थे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मॉडल को पेपर सेट वन का, Economics का। ये आप वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।